आज आपको OE से रिलेटेड बात करेंगे। तो OE से रिलेटेड में क्या होता है कि ड्रेन फिल्टर चौक होने के कारण ऐसा प्रॉब्लम आता है। तो आज हम ड्रेन फिल्टर कवर को ओपन किया। ओपन करने के बाद देखिए ये एक ड्रेन पाइप है। ड्रेन पाइप से क्या कर सकते हैं आप कि ड्रेन पाइप से माध्यम से आप अगर ड्रम के अंदर पानी है तो उस पानी को इस पाइप के माध्यम से किसी बॉल या छोटे बर्तन में आप इस पानी को ले सकते हैं। तो देखिए इसे खोलकर मैं दिखा रहा हूँ अभी यहाँ पर खुल गया ये। तो इसे किसी बॉल में आप पानी ले लेना और पानी लेने के बाद इसे दोबारा इसे आप फिट कर सकते हैं इसके अंदर और फिट करके इसे आप पैक कर देना। अब यहाँ ड्रेन फिल्टर ओपन करना है तो इस ड्रेन फिल्टर को ओपन करना है एंटी क्लॉकवाइज। तो देखिए यहाँ पे एक ग्रीन कलर का टिक किया है, इसे लेफ्ट साइड में अब हम इसे मूव करेंगे। इसे मूव करने के बाद ओपन करेंगे और ड्रेन फिल्टर को क्लीन करेंगे। अगर इसे हम क्लीन नहीं करते हैं तो क्या होगा, स्पिन हो सकता है आपका प्रॉपर नहीं हो या आपका कपड़ा सही तरीके से स्पिन काम नहीं करे और आपका पानी जो ड्रेन आउट नहीं होगा तो जिसके कारण स्पिन भी काम नहीं करेगा। तो देखिए इसमें कितना डस्ट है। इस डस्ट को हमें हर 15 से 20 डेज़ के अंदर में कर लेना चाहिए क्लीन, नहीं तो इसमें कोई सेफ्टी पिन कॉइन भी कलेक्ट होता है। तो इस फिल्टर को खोल के हमें चेक करते रहना चाहिए इस पंद्रह से बीस दिन के अंदर में। तो अभी हम इसे क्लीन करने के लिए एक टूथब्रश का मा टूथब्रश का थोड़ा हेल्प लेंगे, जिसे टूथब्रश से अभी हम इसे क्लीन कर, करेंगे। तो देखिए अभी हम इसे टूथब्रश से कैसे क्लीन करते हैं। तो देखिए एक घर में आपके टूथब्रश होगा, उस टूथब्रश से आप पहले ड्रेन होस को क्लीन करेंगे। ड्रेन होस को क्लीन करके करने के बाद आप ड्रेन फिल्टर को क्लीन करेंगे। देखिए मैं अभी ड्रेन होस को क्लीन कर रहा हूँ कि अच्छे तरीके से इसे साफ़ कर देना है। अगर ये ज़्यादा डस्ट होता तो चौक कर जाता है बहुत जल्दी। तो कपड़े के ऊपर डिपेंड करता है आपका पानी का हार्डनेस कैसा है, उसके ऊपर भी डिपेंड करता है। देखिए तो ये मेरा अभी पंद्रह दिन में ऐसा चौक हो गया है, पंद्रह से बीस दिन में। तो इसे क्लीन करते रहना, नहीं तो ये बहुत हार्ड इसमें सल्फ़र टाइप का पानी का हार्डनेस से सल्फ़र से वो इसमें जमा हो सकता है। तो फिर छुड़ाने में आपको टाइम लगेगा और ये दाग भी नहीं जाएगा। फिर इसे क्लीन करने में भी बाद में आपको प्रॉब्लम होगा। इससे अच्छा रहेगा कि आप हर पंद्रह से बीस दिन पर इसे एक बार खोल कर क्लीन कर दें। इससे आपको OE का एरर आपकी मशीन में नहीं आएगा। आप इसे बेसिन में भी जाकर क्लीन कर सकते हैं। आप इसे बेसिन में ले जाकर क्लीन कर दें और फिर इसे अच्छे से वॉश करके फिर इसमें आप उसे टाइट कर देना है। तो अभी हम आपको टाइट करने के लिए भी दिखाएंगे कि कैसे इसे फिट करना है उसके अंदर, कैसे उसके अंदर टाइट करके आप लगा देंगे, फिट कर देंगे। तो अभी पहले इसे क्लीन कर लिया मैंने बहुत अच्छे तरीके से कि ये प्रॉपर साफ़ हो जाना चाहिए। उसके बाद एक सूखे कपड़े से इसे हम पोंछ देंगे, क्लीन कर देंगे। देखिए तो ये क्लीन हो चुका है। अब हम एक कपड़े से इसे पोंछ देते हैं।
देखिए अब क्लीन हो रहा है अभी। सर आपको इसे क्लीन रखना है ड्रेन फ़िल्टर को। बॉडी भी पोछ दिया थोड़ा बहुत। थोड़ा बहुत पानी गिरता है इसमें, एक गिलास के, आधा गिलास के, हाफ़ गिलास के आसपास पानी रहता है इसमें। और थोड़ा सा इसे आप नीचे कपड़ा लगा देंगे खोलने से पहले तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। वो कपड़े के ऊपर ही पानी गिरेगा, आपका फर्श जो है पानी से भीगेगा नहीं। अब इसे हम क्या करते हैं, अब आपको लगाने के बारे में बताएंगे। तो इस पाइप को पहले भी लगा सकते हैं और बाद में भी लगा सकते हैं। इस पाइप को भी मैं फिट कर लेता हूँ, जिस लॉक में था उस लॉक में बैठा दिया इस पाइप को। और ड्रेन पाइप को बैठाने के बाद ड्रेन होज पाइप है, ये बैठ गया उसके अंदर। अब देखिए जैसे हमने फ़िल्टर ओपन किया था उसी तरीके से अभी इसे क्लोज़ भी करेंगे। तो ड्रेन फ़िल्टर को क्लोज़ करने के लिए क्या करना है, उससे पहले थोड़ा सा हमें क्लीन कर लेना चाहिए कि कोई भी ऑब्जेक्ट अंदर में रह ना जाए, कोई सेफ्टी पिन, चूड़ी वगैरह रह रहे। देखिए प्रॉपर क्लीन हो चुका है हमारा। अब इसमें देखिए ग्रीन टिक दिखेगा आपको, ये ग्रीन टिक को हमें मैच कराना है। यहाँ पर देखिए वहाँ पर भी ग्रीन टिक किया है तो उसे मैच कराना है, मतलब प्रॉपर इसे क्लॉक वाइज हम घुमाएंगे, क्लॉक वाइज घुमाएंगे और वो प्रॉपर टाइट हो जाएगा हेवीली, तो वो समझिए वो मैच कर गया तो प्रॉपर वो लॉक हो चुका है। देखिए अब ये देखिए परफेक्ट लॉक हो चुका है। अब इसे हम घुमाएंगे तो टाइट घूमेगा भी नहीं। देखिए अभी इसे घुमा के देख लिया, नहीं घुमा। अब हम इसमें क्या करेंगे, अब कवर लगा दिया। अब कवर लगाने के बाद थोड़ा पानी डालकर इससे हम चेक कर लेंगे कि हमारा ड्रेन प्रॉपर हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो उसके लिए हमें एक जग में पानी लेना होगा। तो अभी मैं एक जग पानी भर लेता हूँ। जग में पानी भरने के बाद इस ड्रम में डालूँगा। तो चलिए देखते हैं, अभी एक जग पानी ले लेता हूँ पहले। अब नल ओपन किया, नल ओपन करने के बाद मैं इसमें पानी ले लेता हूँ थोड़ा। तो पानी भर रहा है इसमें, देखिए पानी भर लिया मैंने। आप दो से तीन जग इसमें आप डायरेक्ट ड्रम में डाल देना। तो पानी एक जग ले लिया मैंने अभी फ़िलहाल। और अब मैं ड्रम को ओपन करूँगा। देखिए डोर ओपन किया, डोर ओपन करने के बाद अब ड्रम के अंदर मैं पानी डाल दूँगा। तो आप दो से तीन जग इसमें पानी डाल दें। और पानी डालने के बाद यहाँ पानी डाल दिया है। और उसके बाद आप देखिए यहाँ पर डोर ओपन से क्लोज़ कर दिया। और उसके बाद हमें यहाँ पे पावर देना है, तो पावर देंगे। पावर देने के बाद अब हम स्पिन दबाएंगे। देखिए स्पिन दबाएंगे, स्पिन, और उसके बाद स्टार्ट।
अब देखिए हमारा स्टार्ट जैसे ही मैंने दबाया, ये मशीन डायरेक्ट स्पिन काम करेगा और यहाँ से पानी फोर्सली निकल जाएगा। तो देखिए यहाँ पानी निकलने लगा, इसका मतलब कि हमारा ड्रेन पाइप और ड्रेन होज दोनों क्लीन हो चुका है। इस तरीके से आप पंद्रह से बीस दिन पे कर देंगे तो आपका ड्रेन कभी भी चौक नहीं होगा। सेफ्टी पिन कॉइन अगर फंसा भी होगा तो वो आपको कलेक्ट हो जाएगा। Thank you.